हाँ जी भाई साहब, एक रियल लाइफ से Inspired फिल्म Cocaine Bear देखी थिएटर में इंग्लिश में। और भाई साहब डेढ़ घंटे की इस फिल्म में जितने भी लोग थे थिएटर में, वैसे तो चार पांच ही लोग थे, लेकिन वो सभी लोग कम से कम छह सात बार कुछ ऐसे एक्सप्रेशन दे रहे थे, ओह शिट बे यार, ओफ, <clears throat> ऐसे एक्सप्रेशन, ऐसे एक्सप्रेशंस क्यों दे रहे थे? Let me tell you. Well hello, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। फिल्म की स्टोरी है एक ब्लैक बेयर की जो एक्सीडेंटली ढेर सारा कोकेन खा लेता है, ऑलमोस्ट थर्टी केजी, जिसकी वजह से वो हो जाता है येड़ा और सबको फाड़ फाड़ के खाता है समझ के पेड़ा। Nice rhyming. वैसे ये फिल्म एक रियल लाइफ स्टोरी से Inspired है एंड Black Comedy जॉनर में आती है। ऊपर से पूरी फिल्म आर रेटेड खून खराबे से भरी हुई है, तो फिल्म एडल्ट है और बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। आई I mean mean, वैसे वाले सीन्स नहीं है, don't worry, बस ब्रूटल खून खराबा है, इधर हाथ उधर पैर और जाने किधर सिर पड़ा हुआ मिलेगा। और जब वो पगला बेयर इंसानों को फाड़ता है ना, बाबा रे, you will be like ew shit, बस ऐसे वाले एक्सप्रेशन ही निकलेंगे। वैसे ये फिल्म जिस रियल लाइफ स्टोरी से Inspired है वो स्टोरी 1985 की है, जिसमें एक 80 केजी के ब्लैक बेयर ने कोकेन से भरा हुआ बैग खा लिया था, बट रिपोर्टेडली किसी को मारा नहीं था। बट यहां क्रिएटिव लिबर्टी के चलते रियल लाइफ स्टोरी को फैंसी बनाने के चक्कर में सबको एक के बाद एक मारते चले गए। अब यहां इस स्टोरी में कोई ड्रग्स की स्मगलिंग करता है, लेकिन पकड़े जाने के डर से वो सारा ड्रग्स प्लेन से बाहर फेंक देता है। और लगभग इसी से रिलेटेड एक Suspense, थ्रिल और मिस्ट्री से भरी हुई ऑडियो बुक मैंने ऑलरेडी कुकू एफएम पर सुनी है, the story of drug lord El Chapo, जो एक रियल लाइफ ड्रग लॉर्ड की स्टोरी है, जो किसी फिल्म से बिल्कुल भी कम नहीं। और कुकू एफएम तो वैसे भी इंडिया का लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है विथ 2.3 मिलियन एक्टिव सब्सक्राइबर्स, और हर तरह की ऑडियो बुक यहाँ हिंदी और अदर रीजनल लैंग्वेजेस में मिल जाएगी। इवन ऑडियो बुक सुनते सुनते आप इस ऐप के जरिए इंपॉर्टेंट नोट्स भी बना सकते हो। डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करके मेरा कूपन कोड YOGI50 use करोगे तो फ़र्स्ट मंथ के सब्सक्रिप्शन पर आपको मिलेगा सीधा 50% डिस्काउंट। तो 300 की एक किताब खरीदने से अच्छा है उनचास रुपए में दस हजार से भी ज्यादा ऑडियो बुक सुनो। तो जाओ और अभी डाउनलोड करो। फिल्म का पॉजिटिव पॉइंट है इस फिल्म की नरेशन, शॉर्ट एंड क्रिस्प। सिर्फ डेढ़ घंटे की मूवी है, ऐसे शुरू होकर ऐसे खत्म भी हो जाएगी और पता भी नहीं चलेगा। दूसरा पॉजिटिव पॉइंट है इसका भालू। एक अकेले भालू ने इस पूरे फिल्म को टेक ओवर कर लिया है, वो ही इस फिल्म का हीरो है और वो ही विलन। तीसरा पॉजिटिव पॉइंट है इस फिल्म का वीएफएक्स एंड सीजीआई। सबसे बड़ा एग्जांपल भालू, जो एक्चुअली सीजीआई है और एक भी सीन में वो लगता नहीं कि वो सीजीआई से बना है, total real. But there are some negative points too. ये एक Dark Comedy है, बट Comedy में बहुत बार मात खा जाती है और बहुत जगह फोर्स्ड फील होने लगती है। दूसरा नेगेटिव पॉइंट, एक्चुअली इसे नेगेटिव पॉइंट कम और लूप होल मैं ज्यादा कहूंगा, क्योंकि जो जगह इस फिल्म में दिखाई गई है वो एक नेशनल रिजर्व्ड फॉरेस्ट है जहां एक भी एक भी दूसरा एनिमल दिखाया ही नहीं, सिर्फ एक अकेला भालू। How is that possible? तीसरा नेगेटिव पॉइंट है इस फिल्म की एंडिंग। मतलब ऐसा मस्त फ्लो बना था, सब कुछ ठीक चल रहा था, स्टोरी में ग्रिप बढ़िया बन चुकी थी कि अचानक क्लाइमैक्स फटे दूध की तरह फैल जाता है। अब इस फटे दूध का चाहे तो पनीर भी बन सकता था, आई मीन क्लाइमैक्स और भी डरावना और खूंखार हो सकता था, बट ऐसा हुआ नहीं और पुअर एग्जीक्यूशन एग्जीक्यूशन के चलते इसका क्लाइमैक्स फीका रह गया। और हाँ, इसमें दो मिड क्रेडिट सीन है। ऐसे क्रेडिट्स जाते जाते दो बार स्क्रीन रुकती है और आपको स्टोरी का ऐसा हिस्सा दिखाया जाता है जिससे शायद आगे की स्टोरी जोड़ी जा सकती है। वही फटे दूध से पनीर बनने वाली बात। अब वो पनीर बनाते हैं कि उसमें शक्कर डाल के ऐसे ही खा जाते हैं, वो तो देखना पड़ेगा। तो क्रेडिट सीन है, एकदम लास्ट तक बैठने की जरूरत नहीं है, दो सीन आएंगे, उसके बाद आप आराम से घर जा सकते हो। तो ओवरऑल देखते हुए Yogi Bolta Hai कि ये वन टाइम वॉच एंटरटेनमेंट के लिए एक बहुत अच्छी मूवी है। ऊपर से अगर आपको ब्रूटैलिटी पसंद है तो इसे एक चांस जरूर दे सकते हो। मेरी तरफ से इस फिल्म को थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स और मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से Kukufm पर विजिट करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।